13 सितंबर साल 1769 में क्यूबेक की लड़ाई हुई थी इस युद्ध में एक तरफ फ्रांस, और्स्ट्रिया, स्वीडन, सैक्सोनी, रूस और स्पेन का गटबंदन था वहीं दूसरी तरफ ब्रिटेन, प्रश्या और हनोवर का गटबंदन था आपनिवेशे काल में यह युद्ध भारत और युरोप में लड़ा गया, इसी वज़े से इसे फ्रांसिसी और भारती युद्ध की रूप में जाना जाता है उस समय फ्रांस पर युरोप में फ्रेडिक द ग्रेट और उसकी प्रश्या सेनाओं का कबजा था ब्रिटेन ने व्यवपारिक द्रश्टिकोंड से एक प्रतिदंदी के रूप में फ्रांस को नश्ट करने के लिए इस युद्ध में भाग लिया इसे अब्राम के मैदानों के लड़ाई भी कहा जाता है चार साल तक चलाया युद्ध 1763 में फ्रांस के आत्म समर्पन के साथ समाप्त हुआ 13 सितंबर साल 1929 में जतींदर नात दास शहीद हुए वो एक महान क्रांतिकारी थे उन्हें यतिंदर नात दास या जतिन बाबु के नाम से भी जाना जाता है पहली बार वो 1920 के असहयुग आंदोलन में शामिल हुए और चार दिन के लिए जेल भी गए इसके बाद वो प्रख्यात क्रांतिकारी शचींदर नात सान्याल के संपर्क में आए और क्रांतिकारी पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसियेशन एचारे के सदस्य बन गए दल के लिए दर रिविलुशनरी का पड़्चा छपवा कर देश भर में वित्रण का एहम दायत्व यतिंदर बाबु को सौपा गया जिसे उन्होंने बखोवी निभाया झाल